Hello guys, welcome back to my channel EasyMech Concept. आज के वीडियो में एक और नए वीडियो के साथ हम हाजिर हो चुके हैं, जिसमें क्या है देखते हैं। Hashtag exams in Covid a suicide, student demand cancellation of final year exam amid Covid nineteen crisis. So जैसा कि आपको पता है, UGC के गाइडलाइन के बाद काफ़ी ज़्यादा ज़ोर शोर से प्रोटेस्ट शुरू हो चुका है कि एग्ज़ाम ना लिया जाए। जैसा कि आपको पता होगा, मैंने सुबह ही वीडियो बना के आपको इन्फॉर्म किया था। अगर वो आप वीडियो ना देखा हो आपने तो आई बटन पे आपको मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा। सो आप वो वीडियो देख लीजिए। उसमें UGC के प्रेस रिलीज़ में कल कहा गया है कि मतलब UGC ऐसा ही कहना चाह रही है अभी तक कि एग्ज़ाम होने ही चाहिए, ऑफलाइन ऑनलाइन ब्लेंडेड मोड किसी भी मोड से, लेकिन एग्ज़ाम होना ही चाहिए सितंबर के एंड तक। जी UGC जो है वो अपने बात पे अड़ी हुई है, इसलिए जो स्टूडेंट यूनियंस है या टीचर्स भी काफ़ी एग्ज़ाम कैंसिल हो ऐसी मांग कर रहे हैं। सो यहाँ पे एक नया चालू हुआ है hashtag exams in Covid a suicide. So suicide, अगर एग्ज़ाम लिया जाए कोविड में तो वो सुसाइड के समान है, ऐसा स्टूडेंट्स का मानना है। सो, ये इस वीडियो में आ, को हम डिटेल में देखते हैं कि यहाँ पे न्यूज़ क्लिप में क्या दिया गया है। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन और ऐसे ही इंस्टीट्यूट रिलेटेड अपडेट्स जल्द से जल्द मिल सके। सो, यहाँ पे क्या लिखा है, through the hashtag exam in Covid a suicide which attracted more than one lakh twenty thousand impressions on the micro blogging site, student demanded not to conduct exam in the pandemic situation. मतलब स्टूडेंट्स ये हैशटैग के थ्रू डिमांड कर रहे हैं कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम जो है अगर कोविड में लिया जाए तो वो सुसाइड के समान है और एग्ज़ाम नहीं लेना चाहिए अभी, एज कोविड के सिचुएशन बहुत ही ख़राब है। सो, क्या लिखा है यहाँ पे, न्यू दिल्ली से ये न्यूज़ आ रही है। After the University Grants Commission that is U G C higher education regulator released a statement on the number of universities conducting final year examination amidst the COVID nineteen cases. Students today look on the social media platform Twitter to demand the cancellation of the exams in view of the safety and health of examinees as the COVID nineteen cases are raising in the country. Okay, so बोला कि UGC ने ये आ, उस प्रेस रिलीज में, आज ही के प्रेस रिलीज में नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज़ का जिक्र किया है जिसमें जो लोग एग्ज़ाम लेने को तैयार है या एग्ज़ाम लेने वाले हैं, या ऐसी यूनिवर्सिटीज़ के नाम तो नहीं दिए उन्होंने, लेकिन आ, नंबर उन्होंने डिक्लेयर किया है कि इतने यूनिवर्सिटीज़ जो है वो एग्ज़ाम लेने को तैयार हैं।
सो uh, इतने सारे यूनिवर्सिटीज़ जो है एग्ज़ाम लेने के लिए तैयार है। सो स्टूडेंट ने क्या किया है यहाँ पे एक ट्विटर में uh, इन्होंने पहल शुरू की है एक, that is hashtag जो यहाँ पे दिखाया था हमने कि hashtag exam in Covid is a suicide, ऐसा करके एक इन्होंने हैशटैग शुरू किया है ट्विटर में आज ही के दिन जो इन्होंने शुरू किया है नया, which attracted more than one lakh twenty thousand impression. Okay, so जिसमें एक लाख बीस हज़ार से भी ज़्यादा इम्प्रेशन आ चुके हैं अभी तक। ये शाम चार बजे की न्यूज़ है, तब तक एक लाख बीस हज़ार स्टूडेंट्स के उसमें माइक्रो ब्लॉगिंग साइट पे इम्प्रेशंस आ चुके हैं। Students demanded not to conduct exam in the pandemic situation. Okay, so yesterday the U G C has claimed, so ये uh, जो है UGC का कल प्रेस रिलीज आया था जिसमें उन्होंने इन्फॉर्म किया था कि सेवन फिफ्टी फाइव यूनिवर्सिटीज़ जो है वो अभी एग्ज़ाम कंडक्ट करना चाह रही है और it had issued the revised guideline. दो उन्होंने रिवाइज्ड गाइडलाइन सिक्स जुलाई को इशू किया था, उसके हिसाब से एग्ज़ाम हो जाना चाहिए by the September end. Okay, so उन्होंने ये सब uh, दिया था जो मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया था UGC के प्रेस रिलीज़ को, जो कल ही के डेट में उन्होंने इशू किया था, उसमें ये सब सिचुएशन लिखा हुआ है। Then last में यही लिखा है कि Covid nineteen is a national disaster in view of which the U G C had U G C should have cancelled the final year examination. मतलब कोविड नाइन्टीन काफ़ी ज़्यादा मतलब नेशनल डिज़ास्टर है ये, इसमें एग्ज़ाम नहीं लिया जाना चाहिए और फाइनल ईयर एग्ज़ाम को कैंसिल कर देना चाहिए। It seems the U G C has not understood the full extent of dilemma of the country is facing. Venkat Balmur, a student leader, responded to the U G C. So उन्होंने कहा है कि जो UGC है वो अभी ध्यान में नहीं ले रही है कि कंट्री में कैसा माहौल चल रहा है, उसका कुछ ध्यान नहीं है उनको। In these uncertain times coming up with the decision of conducting exam is worst for students. मतलब इस सिचुएशन में एग्ज़ाम लेना स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकता है। U G C have thought of students rather than their personal benefit. तो students U G C must have thought, मतलब उनका कहना ऐसा है कि UGC को स्टूडेंट्स के बारे में uh, सोचना चाहिए था rather than their personal benefits. Another student another student leader that is Anvit K Atil ने ये कहा है। Then next हम देख लेते हैं, another Twitter user said that the U G C made the guidelines sitting in the A C rooms and they don't know the sad reality of infrastructure provided by college. Okay, so उन्होंने ऐसा बोला है, ये स्टूडेंट ऐसा बोलना चाहते हैं कि U G C सिर्फ अपने ए सी रूम में बैठ के ऐसा डिसीज़न ले रही है और उन्हें बाहर कॉलेज के कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उनके बारे में उनका उनको कोई ख्याल नहीं है। ये उनका ट्वीट जो है उसका फ़ोटो दिया गया है। फिर देखा देख रहे हैं हम नीचे वाले लाइन में इन्होंने लास्ट पैराग्राफ में लिखा है कि शिवसेना यूथ यंग विंग युवा सेना, उन्होंने सैटरडे को पेटिशन दाखिल किया था, उसका भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें आदित्य ठाकरे ने आ, केस दाखिल किया था U G C के गाइडलाइन के खिलाफ। बिसाइड्स महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के सिवाय सात और ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे फाइनल ईयर्स के बारे में कैंसिल कर चुके हैं वो लोग। All educational educations in across the India were closed for the past few month due to the COVID nineteen pandemic and subsequent lockdown. So यहाँ पे लास्ट में ये लिखा है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट काफ़ी दिनों से या काफ़ी महीने से आप बोल सकते थे लॉकडाउन के लिए और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के लिए शटडाउन था। सो, अभी भी उसको यूनिवर्सिटीज़ को खुलना नहीं चाहिए और एग्ज़ाम फाइनल ईयर की कैंसिल कर देनी चाहिए। So thank you so much guys for watching this video. और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल होगा हुआ है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन और ऐसे ही इंस्टीट्यूट रिलेटेड अपडेट्स जल्द से जल्द मिल सके। Thank you so much.